हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। Welcome to all of you in my YouTube channel. My name is Ghanshyam Joshi और आज अपने करेंगे बच्चों क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स की एक्सरसाइज फाइव पॉइंट टू के क्वेश्चंस। फाइव पॉइंट टू का जो बेसिक की वीडियोस है बच्चों, मैंने उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है और कुछ एग्जांपल्स भी करवाए थे मैंने प्रीवियस वीडियो में, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। तो फाइव पॉइंट टू करने से पहले आप उसके बेसिक की वीडियो जरूर देखिएगा। हाँ जी, अब अपने करते हैं बच्चों five point two exercise. First question है बच्चों अपने पास फाइव पॉइंट टू का, एरिया ऑफ ट्रायंगल फाइंड करना है बच्चों। एरिया ऑफ ट्रायंगल फाइंड करना है and we are given vertices of triangle. हमें त्रिभुज के शीर्ष दे रखे हैं ए, बी और सी और हमें इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। लेकिन मेथड कौन सा लगाना है, डिटर्मिनेंट मेथड या सारणिक विधि। इसके अंदर फॉर्मूला होता है बच्चों आपके पास, जब आपके पास किसी भी त्रिभुज के तीनों शीर्ष दे रखे हो, जब आपके पास तीनों वर्टिसेस गिवन हो ए बी सी, तो उस कंडीशन में आप ये फॉर्मूला लगा सकते हो। जो फर्स्ट वाला है अपने पास कोऑर्डिनेट, उसको अपने लेट करेंगे x one y one, second वाले को एक्स टू वाई टू और थर्ड वाले को एक्स थ्री वाई थ्री। जो फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों उसके अंदर थ्री पार्ट्स है अपने पास और तीनों सेम है। अगर आप एक ही मेथड लगाओगे तो तीनों आप कर सकते हो इजीली। तो मैं फर्स्ट का फर्स्ट आपको करके दिखाता हूँ, ध्यान से देखिएगा। फर्स्ट का फर्स्ट जो अपने पास है हाफ, मैं इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर रहा हूँ, ध्यान से देखिए। ये जो सी थ्री कॉलम है, कॉलम थर्ड है, ये तो आप वन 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 लिख लीजिए। इसके बाद आप क्या करोगे, एक्स वन वाई वन अपने को कितना गिवन है, एक्स वन वाई वन हमें गिवन है टू फाइव, ये टू फाइव लिख दिया। और एक्स टू वाई टू बच्चों अपने पास माइनस टू माइनस थ्री, तो ये माइनस टू ये माइनस थ्री, और सी है बच्चों अपने पास एक्स थ्री वाई थ्री जो है सिक्स कोमा जीरो। तो ये हमने इस फॉर्मूले के अंदर एलिमेंट्स रख दिए। अब देखो इसको एक्सपेंड कर देते हैं बच्चों, जैसे अपने करते हैं फोर्थ चैप्टर के अंदर हाफ ब्रैकेट, पहले आर वन की रिस्पेक्ट कर रहे हैं तो ये टू पॉजिटिव आएगा, उसके बाद ये फाइव आएगा नेगेटिव और उसके बाद ये वन आएगा बच्चों पॉजिटिव। हाँ जी, इस टू के लिए एलिमेंट बनाओ, इसका कॉलम छोड़ दिया, इसकी रो छोड़ दी। माइनस थ्री को वन से किया माइनस थ्री, जीरो को वन से किया जीरो, तो एलिमेंट क्या आ गया माइनस थ्री। अब इस फाइव के लिए करते हैं बच्चों, ये कॉलम गया और ये रो गई। माइनस टू को वन से किया तो माइनस के टू, सिक्स को वन से किया तो प्लस का सिक्स, लेकिन फॉर्मूले में माइनस है, माइनस का सिक्स, तो ये तो बना माइनस का टू और ये बन गया माइनस का सिक्स, तो ये क्या बन गया माइनस एट। अब इस वन के लिए ये कॉलम गया, ये रो गई। माइनस टू को जीरो से करेंगे बच्चों तो जीरो आएगा, सिक्स को माइनस थ्री से करेंगे तो माइनस एटीन, लेकिन आइडेंटिटी के अंदर भी माइनस है इसलिए प्लस का एटीन। ये बाहर जो हाफ लिखा ये एज it is, ये ब्रैकेट की कैलकुलेशन करते हैं, two into minus three minus six, eight five जो हो गया बच्चों ये फोर्टी और ये प्लस का एटीन अपने पास है। देखो फोर्टी प्लस एटीन हो गया फिफ्टी एट, फिफ्टी एट में से सिक्स माइनस हो जाएगा तो फिफ्टी टू, फिफ्टी टू को अगर आप बाहर जो टू है उसे कैंसिल कर दोगे तो ये बनेगा ट्वेंटी सिक्स यूनिट। तो हमें फर्स्ट का फर्स्ट है उसका आंसर मिल चुका है। अपने पास आंसर क्या आया, छब्बीस यूनिट इसका क्या है आंसर है। इसके बाद इसका सेकंड और थर्ड आप इजीली कर सकते हो बच्चों। इसका सेकंड और थर्ड जो है वो है सेम है बच्चों, इसका सेकंड और थर्ड। इसके बाद देखिए बच्चों, इसके बाद अपने करते हैं इसका सेकंड क्वेश्चन। अब इसका जो फर्स्ट जो क्वेश्चन है उसके तीनों पार्ट सेम है और सेकंड क्वेश्चन भी आपको सेम ही दिया है बच्चों। आपको तीन वर्टिसेस गिवन है और इन तीनों की हेल्प से आपको ट्रायंगल का एरिया फाइंड करना है। तो आप इजीली कर सकते हो, यही सेम फॉर्मूला अप्लाई कर देना इस क्वेश्चन में भी, सेकंड क्वेश्चन में भी, तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद अपने करते हैं बच्चों थर्ड क्वेश्चन। अपने वही क्वेश्चन करेंगे जिसके अंदर मेथड अलग है। ये second first question second question easy है, इसलिए आप इजीली कर सकते हो इनको। हाँ जी, अब थर्ड क्वेश्चन पढ़िए आप अपनी बुक के अंदर। थर्ड क्वेश्चन है बच्चों अपने पास, find the value of k। हमें k का मान ज्ञात करना है। कंडीशन ये है कि हमें तीन वर्टिसेस दे रखे हैं बच्चों। थर्ड क्वेश्चन में तीन वर्टिसेस है। ए है अपने पास k comma four और बी है बच्चों अपने पास टू कोमा माइनस सिक्स और सी है बच्चों अपने पास फाइव कोमा फोर। लेकिन क्वेश्चन में कहा है k का मान ज्ञात करो यदि त्रिभुज का क्षेत्रफल पैंतीस वर्ग इकाई है जबकि शीर्ष k comma four, two comma minus six तथा फाइव कोमा फोर है। तो हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल एरिया ऑफ ट्रायंगल गिवन है बच्चों कितना है, पैंतीस स्क्वायर यूनिट, पैंतीस वर्ग इकाई। अब ध्यान से देखिएगा, गिवन है एरिया ऑफ ट्रायंगल कितना है पैंतीस यूनिट स्क्वायर या स्क्वायर यूनिट एक ही बात है। हाँ जी, अपने क्या करेंगे, फाइंड क्या करना है, फाइंड हमें करना है के। तो आंसर देखो बच्चे, सबसे पहले एरिया ऑफ ट्रायंगल फॉर्मूला क्या होता है, हाफ ये वन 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 और यहां पर एक्स वन वाई वन, ये एक्स टू वाई टू और ये x three y three. Area of triangle है बच्चों अपने पास थर्टी फाइव, हाफ, इसमें अपने वैल्यू पुट करते हैं, ये सी थ्री कॉलम तो वन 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 और ये k comma four k four और टू माइनस सिक्स और फाइव फोर। हाँ जी देखिए ये टू इस थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई होकर ये बन जाएगा सेवेंटी और ये डिटर्मिनेंट अपने सोल्व करते हैं, पहला प्लस का और फिर फोर माइनस का और फिर ये वन प्लस का। हाँ जी देखिए ध्यान से, सबसे पहले इस के के लिए बच्चों ये कॉलम गया, ये रो गई, माइनस सिक्स वन जा माइनस सिक्स, फोर वन जा फोर, लेकिन फॉर्मूले में माइनस है। फिर इस फोर के लिए ये कॉलम गया, ये रो गई, टू वन जा टू और फाइव वन जा फाइव, माइनस आइडेंटिटी में ये कॉलम गया, ये रो गई, टू फोर जा एट, माइनस फॉर्मूले का फाइव सिक्स जा माइनस के थर्टी, तो इधर आके प्लस का थर्टी हो जाएगा ये। अब ये सेवेंटी है। अब ध्यान से देखो बच्चों, जब अपने डिटर्मिनेंट सोल्व करते हैं तो जब डिटर्मिनेंट का निशान हट गया तो ये जो सेवेंटी है ये सिर्फ सेवेंटी ना रह के प्लस माइनस सेवेंटी रह जाएगा। इसके पीछे रीजन ये है क्योंकि हमें के फाइंड करना है बच्चों, और के जो है वो एरिया नहीं है, के क्या एक कोऑर्डिनेट है और कोऑर्डिनेट प्लस में भी हो सकता है और माइनस में भी हो सकता है। इसलिए हम क्या करेंगे, जो सेवेंटी है उसके जस्ट आगे अपने प्लस माइनस दोनों साइन लगा देंगे, ठीक है, क्योंकि के कोऑर्डिनेट है इसलिए। हाँ जी, ये प्लस माइनस सेवेंटी इक्वल ये हो गया बच्चों minus six minus four minus ten, ये माइनस के टेन के, और ये two minus five minus three minus three into minus four plus का ट्वेल्व। हाँ जी, thirty plus eight thirty eight, calculation करते हैं, ये plus minus seventy as it is equal ये माइनस का टेन के, और ये हो गया बच्चों थर्टी एट प्लस ट्वेल्व, ये हो गया अपने पास फिफ्टी। हाँ जी, अब देखो बच्चों, अब अपने केस लेके चलेंगे, एक बार प्लस का सेवेंटी एक बार माइनस का seventy. Case first, case first है बच्चों अपने पास टेक पॉजिटिव, टेक पॉजिटिव के अंदर अपने सेवेंटी प्लस का लेके चलते हैं, माइनस टेन के प्लस में फिफ्टी, ये फिफ्टी अगर उधर माइनस हो जाएगा तो बच्चों रह जाएगा इधर ट्वेंटी इक्वल माइनस के टेन के, तो के इक्वल आ गया ट्वेंटी अपॉन में क्या आ जाएगा माइनस टेन, तो ये के आ गया बच्चों माइनस का टू, तो एक तो के की वैल्यू ये आ गई। केस सेकंड, केस सेकंड में अपन अपने माइनस सेवेंटी लेके चलते हैं, take negative, take negative minus seventy equal minus का टेन के प्लस फिफ्टी। अब देखो बच्चों ये प्लस का फिफ्टी उधर जाके माइनस का फिफ्टी होगा, लेकिन पहले से माइनस सेवेंटी है तो minus seventy minus fifty minus के one twenty equal minus ten के, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, टेन से वन ट्वेंटी कैंसिल हो गया ट्वेल्व पे, तो के कितना आ गया बच्चों ट्वेल्व आ गया। तो देखिए के के हमारे पास दो मान आए हैं बच्चों, एक तो के आया माइनस का टू, एक आया के ट्वेल्व। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन। बस ये याद रखिए जब भी आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल गिवन हो और कोई कोऑर्डिनेट फाइंड करना हो तो हमेशा उसको प्लस माइनस में लेके चलेंगे, इसमें ये खास बात थी। हाँ जी बच्चों, इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, फोर्थ क्वेश्चन पढ़िए आप अपनी बुक में।
फोर्थ क्वेश्चन है बच्चों अपने पास। फोर्थ क्वेश्चन के अंदर भी हमें k की वैल्यू फाइंड करनी है बच्चों। फोर्थ क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है, आपको कोऑर्डिनेट दिए हुए बच्चों k comma two minus two k और b है आपके पास minus k plus one comma two k और c है बच्चों अपने पास माइनस फोर माइनस के और सिक्स माइनस टू के। हाँ जी, तीन कोऑर्डिनेट दे रखे हैं अपने को, मैंने ए बी और सी लेट कर लिया उनको। और अपने को एक चीज और गिवन है, उन्होंने कहा है these points are collinear. ये तीनों पॉइंट्स क्या है, कोलिनियर है, तीनों बिंदु सरेख है। तो सरेख अगर है बच्चों, कोलिनियर अगर है, कोलिनियर अगर है तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होगा, जीरो होगा। गिवन क्या है, A B C are collinear. Hindi medium वाले लिख लीजिएगा, ए बी सी सरेख है। अपने को फाइंड क्या करना है, फाइंड हमें करना है बच्चों के। तो answer, because A B C are collinear, क्योंकि ए बी सी सरेख है, then तब area of triangle A B C equal zero. तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, शून्य होगा, क्योंकि तीन बिंदु अगर सरेख हो तो उनसे त्रिभुज बनता ही नहीं है, तो त्रिभुज नहीं बनेगा तो क्षेत्रफल जीरो हो जाएगा। इसलिए half one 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 x one y one x two y two x three y three equal में क्या गया जीरो। और ये जो टू है बच्चों डिवाइड वाला, ये इधर जीरो के पास जाके जीरो हो जाएगा। मैं इस डिटर्मिनेंट में वैल्यू पुट करता हूं, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले x one y one k two minus two k, x two y two बच्चों अपने पास माइनस का के प्लस वन और two k, two minus two k थोड़ा इधर लिख देता हूं, ये टू के, हाँ जी, ये माइनस के फोर माइनस के और six minus two k, six minus two k, और ये सी थ्री कॉलम जो है वो वन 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 होता ही है, हमें पता है, जीरो इक्वल में जीरो लगा देते हैं। अब देखो बच्चों, अब अपने को, अब हमें इसका क्या करना है, एक्सपेंड करना है, इसका प्रसार करना है। तो आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर ये लिख दीजिएगा expand with respect to R one. तो फर्स्ट वाला तो पॉजिटिव के, सेकंड वाला नेगेटिव, तो ये माइनस लगा के मैं ये टू माइनस टू के भी क्या रखूंगा बच्चों ब्रैकेट में, और फिर इसके ब्रैकेट, फिर ये वन क्या आएगा प्लस में। हाँ जी, देखिए इक्वल जीरो।
अब इस k के लिए बच्चों ये कॉलम गया, ये रो गई, तो टू के को वन से किया, ये आ गया बच्चों टू के, फिर माइनस फॉर्मूले का सिक्स माइनस टू के को वन से किया तो सिक्स माइनस टू के, लेकिन बाहर माइनस है तो माइनस का सिक्स प्लस का टू के। हाँ जी, इस टू माइनस टू के के लिए ये कॉलम गया, ये रो गई, माइनस के के प्लस वन को वन से किया तो माइनस का k plus one, minus four minus k को वन से करूंगा तो माइनस फोर माइनस के, लेकिन फॉर्मूले में आइडेंटिटी में भी माइनस है तो प्लस का फोर प्लस का प्लस का तो फोर आएगा और प्लस का के आएगा। इस वन के लिए बच्चों ये कॉलम गया, ये रो गई, माइनस के प्लस वन को करना है मल्टीप्लाई सिक्स माइनस टू के से। अब देखिएगा ध्यान से, माइनस के प्लस वन को सिक्स माइनस टू के से जब अपने मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले मैं माइनस के को करता हूं बच्चों इन दोनों से, माइनस के को सिक्स से किया तो माइनस के सिक्स के, माइनस के को माइनस टू के से किया तो ये बन गया प्लस का टू के स्क्वायर, प्लस का टू के स्क्वायर। वन को जब अपने सिक्स से करेंगे तो बच्चों ये प्लस का सिक्स, और वन को जब माइनस टू के से करेंगे तो माइनस का टू के। अभी तो देखो बच्चों सिर्फ इधर वाला ही मल्टीप्लाई किया है, माइनस के को सिक्स से किया माइनस सिक्स के, माइनस के को माइनस टू के से किया प्लस का टू के स्क्वायर, वन को सिक्स से किया सिक्स, वन को माइनस टू के से किया माइनस का टू के। अब इसे करते हैं अपने माइनस फोर माइनस के को अपने मल्टीप्लाई करेंगे टू के से, तो देखो बच्चों माइनस फोर माइनस के को अपने को मल्टीप्लाई करना है, लेकिन आइडेंटिटी के अंदर भी माइनस है, तो अपने ये देखेंगे कि माइनस फोर माइनस के नेगेटिव जो दोनों है वो क्या हो जाएंगे, पॉजिटिव हो जाएंगे, पॉजिटिव होके फिर टू के से मल्टीप्लाई होंगे। तो फोर को टू के से मल्टीप्लाई किया तो ये बन गया बच्चों एट के, और फिर के को टू के से करेंगे तो बच्चों ये बनेगा टू के स्क्वायर, और इक्वल में क्या चल रहा है अपने पास जीरो। हाँ जी, अब देखिए कैलकुलेशन, कैलकुलेशन इधर कर देता हूं मैं, ये कोलिनियर इधर लिख देता हूं। हाँ जी, देखिएगा ध्यान से, k as it is, bracket में देखो बच्चों क्या बना, two k plus two k four k, four k minus six. हाँ जी, ये कैलकुलेशन करते हैं, ये बाहर वाला minus two minus two k as it is रखा मैंने, और ये ब्रैकेट की कैलकुलेशन करते हैं। देखो बच्चे के से माइनस के कैंसिल हो गया, फोर प्लस वन ये बन गया फाइव, ये बाहर वाला प्लस का वन एज it is, और ये देखो बच्चों इसकी कैलकुलेशन करते हैं, देखो two k square two k square अपने पास बन गया फोर के स्क्वायर, ये के स्क्वायर वाली कैलकुलेशन होगी। अब देखो के वाली कैलकुलेशन करते हैं, माइनस के सिक्स के और माइनस के टू के, माइनस के एट के और ये प्लस का एट के, तो ये कैंसिल हो गए। अब डिजिट देखो क्या है, प्लस की सिक्स है तो ये प्लस की सिक्स, इक्वल में क्या चल रहा है जीरो। हाँ जी, फोर के को के से किया फोर के स्क्वायर, सिक्स को के से किया माइनस के सिक्स के, अब फाइव को टू से किया तो माइनस टेन क्योंकि बाहर माइनस है, और फाइव को इस टू से किया तो माइनस के टेन के, लेकिन बाहर माइनस है तो प्लस। अब ये बन गया बच्चों फोर के स्क्वायर प्लस में six equal zero, four k square plus four k square eight k square minus के सिक्स के प्लस के टेन के, तो टेन के में से सिक्स के गए, ये हो गया फोर के। हाँ जी, सिक्स में से टेन गए बच्चों, ये बच गया माइनस का फोर इक्वल में जीरो। अब क्योंकि eight k square plus four k minus six में टू का डिवाइड जा रहा है तो डिवाइड बाई टू कर देते हैं, डिवाइड बाई टू, तो ये हो गया बच्चों two k square sorry divide by four, तो ये two k square plus k minus one equal zero. अब two k square plus k minus one equal zero, ये आपके पास कैसी इक्वेशन है बच्चों, क्वाड्रेटिक है, द्विघात समीकरण है, इसके गुणनखंड कर लीजिएगा आप। टू वन जा टू आना चाहिए, वैसे वन आना चाहिए, तो टू और वन हो गया, तो two k square plus two k minus k minus one equal zero. हाँ जी, इसमें क्या कॉमन आ गया, टू के, क्या रह गया के प्लस वन, यहाँ से माइनस वन कॉमन आ गया, k plus one equal zero, तो के प्लस वन और two k minus one equal zero. तो k की वैल्यू आ गई बच्चों आपके पास, k की वैल्यू एक तो यहां से आएगी, k की वैल्यू माइनस वन, यहां से आएगी बच्चों k की वैल्यू आपके पास हाफ। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। इसको एक बार आप फिर से देख लीजिए, आपको समझ आ जाएगा, k की वैल्यू आ चुकी है। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, अपने नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसका। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए बच्चों इसका, फिफ्थ क्वेश्चन फिफ्थ क्वेश्चन है बच्चों अपने पास, यदि बिंदु तीन कोमा माइनस दो एक्स कोमा दो तथा आठ कोमा आठ सरेख है तो x का मान ज्ञात करो। सेम इसी के जैसा क्वेश्चन है बच्चों, इसमें भी अपने को तीन पॉइंट्स दे रखे हैं और कोलिनियर गिवन है, सरेख गिवन है, कोलिनियर गिवन है, तो x की वैल्यू फाइंड करनी है। आप ये कर लीजिएगा, इजी क्वेश्चन है। हाँ जी, सिक्स्थ क्वेश्चन में हमें क्या गिवन है देखिए, सिक्स्थ क्वेश्चन करते हैं बच्चों। सिक्स्थ क्वेश्चन में सिक्स्थ क्वेश्चन में कहा है आपके पास दो पॉइंट है three comma one and nine comma three, three comma one and nine comma three. First condition तो आपसे ये पूछी है बच्चों कि डिटर्मिनेंट मेथड की हेल्प से आपको इन दोनों पॉइंट से जाने वाली लाइन की इक्वेशन बनानी है, और इसके अंदर एक सेकंड पार्ट है उसके बारे में बात अपने बाद में करते हैं। तो पहले इसका फर्स्ट पार्ट करते हैं बच्चों, ध्यान से सुनिए। आपको दो पॉइंट गिवन है, ए है थ्री कोमा वन और बी है नाइन कोमा थ्री, और इन दोनों से जाने वाली लाइन की हमें इक्वेशन फाइंड करनी है बच्चों। ए पॉइंट है थ्री कोमा वन और बी है नाइन कोमा थ्री। तो अपने एक और पॉइंट लेट कर लेते हैं बच्चों कि ये x, y से भी जा रही है, क्योंकि हमें पता है क्योंकि कोई भी लाइन की जो इक्वेशन होती है उसमें वेरिएबल्स जो होते हैं बच्चों x और y तो इंक्लूड होते ही हैं, इसलिए हमें एक और पॉइंट लेट करना पड़ेगा x, y, जो हम लेट कर चुके हैं, ये ए बी है और इसको सी लेट कर लेते हैं। हाँ जी देखिए, because they are collinear, because points are collinear, Collinear. Then area of triangle, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा बच्चों, जीरो होगा। तो हाफ ट्रायंगल का formula one one one, x one y one, x two y two, x three y three equal में क्या लेके चले जीरो। ये टू इधर जीरो के पास जाके जीरो हो गया। इसमें अपने वैल्यू पुट कर देते हैं। डिटर्मिनेंट मेथड से बच्चों अपने इक्वेशन बना रहे हैं, याद रखिएगा इस बात को। एक तो पॉइंट है एक्स वाई, ये वन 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 और ये है थ्री वन और ये है नाइन कोमा थ्री। हाँ जी देखिए अब अपने बात करते हैं बच्चों, ये सोल्व करते हैं अपने पहले एक्स के लिए फिर वाई के लिए, क्योंकि प्लस माइनस प्लस होता है, इक्वल में जीरो। हाँ जी एक्स के लिए कॉलम गया, रो गई, one into one one, three into one three, तो वन माइनस थ्री। वाई के लिए ये कॉलम गया, ये रो गई, थ्री वन जा थ्री माइनस नाइन। इस वन के लिए कॉलम गया, ये रो गई, थ्री थ्री जा नाइन माइनस नाइन। हाँ जी ये हो गया बच्चों माइनस के two x, three minus nine we have got minus six, minus six bar minus है तो प्लस का सिक्स वाई इक्वल में nine minus y equal zero. तो देखिए बच्चों अगर अपने इसको टू से डिवाइड कर दे, divide by two, then we have minus x plus three y equal zero और we can say x minus three y equal zero is our required equation of line. ये x minus three y equal zero जो है बच्चों अपने पास इक्वेशन ऑफ लाइन आ चुकी है, तो ये इक्वेशन कंप्लीट हो चुका है इसका फर्स्ट पार्ट। अब इसके अंदर एक पार्ट और है बच्चों, उसके अंदर आपको कहा है कि ये ए और बी तो पॉइंट सेम है, लेकिन आपको एक सी पॉइंट और गिवन है अलग से। सी पॉइंट जो है बच्चों आपके पास है minus two comma minus four, minus two comma minus four. उसने आपको कहा है ये थ्री कोमा वन और नाइन कोमा थ्री और एक पॉइंट है आपके पास minus two comma minus four है। वो पूछ रहा है आपसे कि इन तीनों पॉइंट से जाने वाला जो ट्रायंगल है उसका एरिया फाइंड करो। तो बच्चों ये आप पार्ट इजीली कर सकते हो, बस आइडेंटिटी के अंदर पुट कर देना, इसके अंदर एरिया ऑफ ट्रायंगल की आइडेंटिटी लगा दीजिएगा, आपके पास इसका आंसर आ जाएगा। हाँ जी इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, सेवंथ क्वेश्चन करते हैं अपने। सेवंथ क्वेश्चन पढ़िए आप बुक के अंदर। सेवंथ का जो फर्स्ट पार्ट है और सेकंड पार्ट है बच्चे सेम है, इसलिए मैं आपको इसका सेकंड पार्ट करवा रहा हूं। सेकंड पार्ट में थोड़ा सा अलग लिखा है उन्होंने। सेवंथ का सेकंड पार्ट मैं करवा रहा हूं आपको। आ, आपको pair of linear equation given है two x minus seven y minus thirteen equal zero, five x plus six y minus nine equal zero. We are given pair of linear equation. हमें रेखिक समीकरण दे रखी है बच्चों दो, अपने को x और y की वैल्यू फाइंड करनी है, लेकिन किसकी हेल्प से, क्रैमर लॉ की हेल्प से। तो क्रैमर लॉ क्या था, मैंने प्रीवियस वीडियो में और बेसिक जो इसका समझाया था फाइव पॉइंट टू का, उसमें आपको बताया क्रैमर लॉ क्या होता है। तो क्रैमर लॉ के अंदर बच्चों सबसे पहले ये जो डिजिट्स अपने पास कांस्टेंट डिजिट है माइनस थर्टीन माइनस नाइन, सबसे पहले इन्हें इधर अपने राइट हैंड साइड में लिख लेते हैं। ये हो गया two x minus seven y equal thirteen, five x plus में सिक्स वाई इक्वल में नाइन। हाँ जी, ये पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन है बच्चों अपने पास। We need to find the value of x and y respectively. तो अब अपने क्या करते हैं, क्रैमर लॉ पहले हेडिंग डाल देते हैं ऐसे, बाय क्रैमर लॉ। क्रैमर कहता है कि पहले आप डेल फाइंड कर लो। डेल किससे बनेगी डिटर्मिनेंट, जो x और y के जो गुणांक है कोफिशिएंट्स जो है उनसे बनेगी, टू माइनस सेवन और फाइव सिक्स, और हम इसे सॉल्व भी कर देते हैं साथ ही साथ, सिक्स टू जा ट्वेल्व माइनस आइडेंटिटी का फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, तो प्लस का थर्टी फाइव, ये हो गया बच्चों फोर्टी सेवन। हाँ जी, अब डेल वन, डेल वन देखो बच्चों क्या है, डेल वन है हमारे पास कि जो ये अपने पास डेल का फर्स्ट कॉलम है इसको रिप्लेस करेंगे इन डिजिट से, थर्टीन और नाइन से, थर्टीन ये नाइन और ये सेकंड वाला column seven same as it is, ये थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट और नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, तो प्लस का सिक्सटी थ्री हो गया। अब ये हो गया वन फोर वन। हाँ जी, अब डेल वन आ चुका है। अब डेल टू फाइंड कर देते हैं बच्चों। डेल टू में अपने क्या करेंगे, जो ये डेल का जो सेकंड कॉलम है उसको रिप्लेस कर देंगे थर्टीन और नाइन से, और ये two five as it is, तो ये नाइन टू जा एटीन, ये फाइव इंटू थर्टीन ये सिक्सटी फाइव, तो सिक्सटी फाइव में से एटीन जब माइनस होंगे तो बच्चों अपने पास बचेंगे फोर्टी सेवन माइनस का। हाँ जी, अब x Cramer law कहता है कि जब आप डेल निकालो, डेल वन निकालो, डेल टू निकालो, तो x अगर आपको फाइंड करना है तो x का फॉर्मूला है डेल वन अपॉन में डेल। तो डेल वन देखो बच्चों क्या था वन फोर वन, और डेल क्या निकाला था फोर्टी सेवन, तो फोर्टी सेवन की टेबल से ये थ्री पर कैंसिल हो चुका है, तो x आ चुका है बच्चों अपने पास थ्री, फोर्टी सेवन थ्री या वन फोर वन होता है, y equal होता है बच्चों डेल टू अपॉन में डेल, तो y आ गया बच्चों अपने पास डेल टू फोर्टी सेवन है और डेल है बच्चों अपने पास फोर्टी सेवन, तो ये cancel out each other, y we have got one also. हाँ जी, तो ये x और y की वैल्यू आ चुकी है बच्चों। ये टू इंटू टू की अपने पास डिटर्मिनेंट्स थी, उनकी हेल्प से, या डिटर्मिनेंट मेथड कहते हैं इसको, या क्रैमर लॉ, तो उन, उसकी हेल्प से हमें ये लीनियर इक्वेशन सोल्व करनी थी जो हम कर चुके हैं। x अपने पास आया थ्री और y अपने पास आया वन। हाँ जी, इसके बाद इसका एट्थ क्वेश्चन पढ़िए बच्चों आप, सेवन्थ का फर्स्ट कर लीजिएगा, इजी है।
हाँ जी, एट्थ का फर्स्ट क्वेश्चन अपने नोट करते हैं बच्चों, ध्यान से देखिएगा। एट्थ का फर्स्ट, तीन लीनियर इक्वेशन लिखी हुई है बच्चों मेरे पास, three x minus y plus में two z equal three, two x plus y plus three z equal five, x minus two y minus z equal one. हमें बताना है, प्रूव करना है बच्चों कि ये क्या है, इनकंसिस्टेंट है, असंगत है। तो सबसे पहले संगत और असंगत, कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट मैंने आपको प्रीवियस वीडियो के अंदर जो फाइव पॉइंट टू का बेसिक करवाया था उसमें समझाया था। एक बार फिर से बात करते हैं, अपने को प्रूव करना है ये क्या है, असंगत है, इनकंसिस्टेंट। इनकंसिस्टेंट अगर है बच्चों ये, तो हमारे पास क्या आएगा, डेल किसके बराबर आएगा, जीरो के बराबर आएगा, असंगत जिसको कहते हैं, असंगत या डेल क्या आएगा, जीरो के बराबर आएगा। तो अपने चेक करते हैं, देखो बच्चों डेल फाइंड करते हैं अपने। अब सबसे पहले ध्यान से देखिए डेल क्या होगा, डेल होगा ये जो कौन ये जो वेरिएबल्स हैं इनके जो कोएफिशिएंट्स हैं three minus one two two one three और one minus two minus one. हाँ जी, ये अपने डेल सोल्व करेंगे, फिर अपने del one del two del three भी सोल्व करेंगे, जिससे अपने इसके नेक्स्ट जो टॉपिक है कि कंसिस्टेंट इनकंसिस्टेंट के बाद भी एक तो अपने पास है कि इसके जो सॉल्यूशन होंगे वो इन्फिनाइट सॉल्यूशन होंगे, और एक अपने पास टॉपिक होगा जिसके अंदर इसके सॉल्यूशन not possible होंगे, तो वो भी कंडीशन अपने चेक करेंगे। उसके अंदर सबसे पहले अपने डेल फाइंड करते हैं। डेल देखिएगा थ्री एक्सपेंड कर दीजिए इसे थ्री, और ये माइनस वन के लिए प्लस वन हो जाएगा और ये प्लस का टू हो जाएगा, क्योंकि फर्स्ट ये पॉजिटिव होता है, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव। हाँ जी, थ्री के लिए करते हैं बच्चों, ये कॉलम गया, ये रो गई, one into minus one minus one minus two three जा ये सिक्स हो गया, प्लस का सिक्स, ये माइनस का वन हो गया, तो ये हो गया बच्चों फाइव। आप थोड़ा इजी स्लो स्लो कर लेना, आपको पता चल जाएगा। देखो one into minus one minus one, three two जा सिक्स, माइनस का सिक्स बना, लेकिन फॉर्मूले में माइनस इसलिए प्लस का सिक्स, तो सिक्स माइनस वन क्या आ गया फाइव। इस माइनस वन के लिए कॉलम के ये रो गई, माइनस टू हो गया, माइनस थ्री हो गया, माइनस के फाइव। इस कॉलम के लिए ये हो गई, ये कॉलम के ये माइनस के फोर, ये माइनस के वन, ये माइनस के फाइव हो गया। तो डेल आ गया बच्चों अपने पास थ्री फाइव या fifteen minus five minus ten, तो डेल we have, ये देखो क्या हो गया, पंद्रह में से पांच गए, दस में से दस गया जीरो, तो ये आ चुका है अपने पास जीरो। तो देखो बच्चों डेल जब जीरो आ चुका है तो यही अपने कह सकते हैं कि जो लीनियर इक्वेशन है ये क्या इनकंसिस्टेंट है। लेकिन हम इसके आगे भी एक चीज और फाइंड कर सकते हैं, डेल वन।
हाँ जी देखिएगा डेल वन है अपने पास। डेल वन कैसे निकालते हैं, जो फर्स्ट कॉलम है थ्री फाइव वन से रिप्लेस कर देंगे, थ्री फाइव वन, और ये डेल के जो सेकंड और थर्ड कॉलम है सेम माइनस वन वन और minus two, two three minus one, two three minus one. Solve कीजिए, पहले प्लस का फिर ये माइनस का तो प्लस हो जाएगा और ये प्लस का। हाँ जी थ्री के लिए ये कॉलम गया, ये रो गई, one into minus one minus one, three into minus two plus का सिक्स, तो वही बन गया बच्चों अपने पास फाइव। इस कॉलम के लिए ये कॉलम गया, ये रो गई, फाइव वन जा माइनस फाइव माइनस थ्री, तो ये हो गया बच्चों माइनस का eight, minus five minus three minus eight. इस टू के लिए कॉलम गई, ये रो गई, माइनस टेन हो गया, माइनस वन हो गया बच्चों माइनस का इलेवन। हाँ जी ये हो गया फिफ्टीन, ये हो गया माइनस एट, ये हो गया माइनस के ट्वेंटी टू। तो देखो बच्चों फिफ्टीन माइनस एट, ये देखो ये थर्टी हो गया और ये फिफ्टीन हो गया, तो ये हो गया माइनस के फिफ्टीन। तो डेल वन क्या है बच्चों not equal zero. हाँ जी अब देखो, अब अपने पास केस थे, केस क्या थे अपने पास कि जब del equal zero, case first और केस सेकंड थे, ध्यान से सुनिएगा। जो फर्स्ट केस था कि डेल जीरो हो, डेल जीरो तो दोनों केस के अंदर है, डेल जीरो है बच्चों, और उस कंडीशन के अंदर अगर डेल वन डेल टू और डेल थ्री दो केस बनेंगे। अब ध्यान से देखिए, अगर डेल जीरो है और del one del two del three भी क्या हो जीरो, अगर डेल जीरो हो del one del two del three भी क्या हो जीरो, तो जो अपने पास लीनियर इक्वेशंस का जो अपने पास ये स्पेस बना है, सैंपल स्पेस है जो अपने पास, ये जो स्पेस बना है ये अपने पास कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट इन दोनों में से कोई एक हो सकता है, अपने को पता नहीं कौन सा होगा। डेल जीरो है और del one del two del three zero है, तो उस कंडीशन में वो जो अपने को निकाय दे रखा है वो कंसिस्टेंट भी हो सकता है, इनकंसिस्टेंट भी हो सकता है, संगत भी हो सकता है, असंगत भी हो सकता है। और इसके अंदर कितने सॉल्यूशन होते हैं, इनफाइनाइट सॉल्यूशन होते हैं। लेकिन अगर डेल जीरो हो और del one del two del three इनमें से कोई एक क्या हो नॉन जीरो, जैसे अपनों ने क्या डेल वन फाइंड किया था, अपने पास माइनस फिफ्टीन आया था जो not equal zero था, तो अपनों ने कोई एक नॉन जीरो जब प्रूफ कर दिया तो इससे हमें क्या पता चला कि जब डेल जीरो है और del one del two del three भी जीरो है तो तो कंसिस्टेंट इनकंसिस्टेंट कोई भी एक हो सकता है। लेकिन डेल जीरो है और del one del two del three में से कोई एक नॉन जीरो हो गया तो इस कंडीशन के अंदर ये श्योर हो गया कि जो अपने को ये लीनियर इक्वेशन दे रखी है, इनसे जो ये स्पेस बना है ये जो है वो डेफिनेटली क्या है, इनकंसिस्टेंट है।
वो क्या है, इनकंसिस्टेंट, असंगत है। तो ये बात सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिए। जब डेल जीरो हो और del one, del two, del three तीनों जीरो आ जाए तो उस कंडीशन में जो अपने को पेयर ऑफ जो लीनियर इक्वेशंस गिवन है उनके आंसर या तो क्या होंगे अपने पास कंसिस्टेंट होंगे या होंगे इनकंसिस्टेंट, संगत होंगे या असंगत होंगे। लेकिन अगर del one, del two, del three में से कोई भी एक क्या आ जाए, नॉन जीरो आ जाए, तो वो लीनियर इक्वेशंस डेफिनेटली क्या होगी, इनकंसिस्टेंट होगी, असंगत होंगी। तो ये था बच्चों अपने पास क्वेश्चन एट्थ का फर्स्ट पार्ट। इसका सेकंड पार्ट इजीली आप कर सकते हो, इसके जैसा ही है। Thank you.